नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल विप्टेक इस्टेडी में आज हम जानते हैं जेनल नौलिज के कुछ मोश्ट इंप्रोडेंट पूश्चेंस के बारे में जो कि प्रिवेस एक्जांस में पूछी आ चुके हैं लेट्स गो ग्रीन चैनल है एक एक डाक सेवा भारत में डाक सुषकां पढाने की सुरुवात कि स्वर्ष हुई सी 1972 में भारत को कितने डाक जोन में विवाजित किया गया है सी आठ पसे दिवरुपाच मंदिर कहां अवेस्थित है इसका अंसर है सी हमपी में हिंद भारत की जनता के संदर्म में हिंदु सब्द का पथम बार प्रयोक किया गया था ए अर्बोने महंच जोजाड़ो कहां इस्थित है ए सिंद महात्मा गांदिया सब्तिया ग्रह किर्यावली सबसे पहले कहां पस्तुत की ए दांडी बैंकिंग के चत्रे में cbs में c का पूर्ण रूप क्या है एक कोर और इसका पूरा नाम है cbs का फूर्फ फॉर्म कोर बैंकिंग सर्विसेज यह आपका है इसका फूर्फ फॉर्म कैड का पूर्ण रूप क्या है c computer added डिजाइं ओमर का पूर्ण रूप क्या है optical mark reader सेज एसी जड का पूर्ण रूप क्या है एस पैसल एकोनोमिक जोंड डबलू एलल का अर्थ है वी वायरलेस इन लोकल लूप जहिन का नारा किसने दिया एस सुवाचनर बोस ने किसने का था तुम मुझे खोंद मैं तुम्हें जाए दूँगा डी सुवाचनर बोस देश बंदू की उपादी समंदित है डी चित्रंजन दास सुवाचनर बोस ने सिंगापूर में दिल्ली चलो के नारा दिया भी 1943 में गांधी इर्विन समझोता किसे समंदित है एस समेना विज्ञा अंदुलान महात्मा गांधी को सर पत्रम राश्पिता किसने कहा सी सुवाचनर बोस ने कायदे आजात किसे कहा जाता है ए मुहमद अली जिन्ना चौरी चौरा नाम परसी दिस्थल कहा है ए बुरखपूर किसने कहा मद्ध रात्री के टकोर जब संसार सोता है भारत अपने जीवन वा फुतनता के लिए जाग उठेगा इसका अंसर है ए जौलल नहरू वो लिफ्स इफ इंडिया डाइच किसकी उपती है ए जौलल नहरू पंजाबी भासक किस लीपी में लिखी जाती है किस लीपी को सभी लीपियों का जम दाता कहा जाता है किस काल की लीपी को चित्राकार लीपी कहा जाता है ए सिंदुकाल जैन सूत्र में कितनी लीपियों का उलेख है सी अठारा बहुत देगरंद ललित त्विस्तार में कितनी लीपियों का उलेख है डी एटिनाइन असोग के सिला लेखो की क्या लीपी है डी ब्राम्मी भारत की तीसरी सरवाधिक बोली जाने वाली भासा है यह तलगू और दोस्तों पहली सबसे ज़्यादा और दूसरी सबसे ज़्यादा बोली वाली भासा क्या है यह आप मेरे वीडियो में कमेंट करिएगा चोल सासकों की भासा क्या थी यह तमिल धन्यवाद दोस्तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो अच्छा लगा हो